हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग Noni ke pakode बनाने के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर, करते हैं। तो चलिए, उसके लिए हमें सबसे पहले अपने Noni को धो लेना है और एक क्लीन बाउल में रख लेना है। उसके बाद फिर हम, हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी बेसन और इसमें इसे डाल देंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी और फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक पेस्ट जो कि चार हरी मिर्च, काली मिर्च पाउडर, एक लहसुन की कली और जीरा पाउडर से बनी हुई है। और अब हम इसे डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब तक हम अपने पैन को गर्म होने के लिए गैस पे रख देंगे और फिर हम इसे गर्म होने देंगे। फिर हम आते हैं अपने बैटर पे। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अगर आपको पानी की ज़रूरत है तो आप पानी डाल के भी मिक्स करें, अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो आप ना भी करें। हमारा जो पैन है अब वो गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। मैं यहाँ राइस ब्रांड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारा जो बैटर है वो बनकर अब बिल्कुल तैयार है। अब आप इसे जैसा शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। ये देख सकते हैं मैंने इसे कुछ सर्कुलर ओवल टाइप शेप दिया है। आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं जो आपको पसंद आए। अब चलिए, अब हम इसे फ्राई पैन में फ्राई होने के लिए डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डीप फ्राई कर रही हूँ, आपकी मर्ज़ी, अगर आप सेलो फ्राई करना चाहें तो आप सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसी तरह एक एक करके हम अपने सारे पकौड़े इसमें डाल देंगे। अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक हमारा पकौड़े जो हैं वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो अभी आप ये देख सकते हैं अच्छे से हमारे जो पकौड़े हैं वो एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसे पलट देंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन हो जाए। अब हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक ये दूसरे साइड से भी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, तब तक आप इंतज़ार करें। तो अब आप ये देख सकते हैं हमारे जो पकौड़े हैं वो बिल्कुल बनकर तैयार है। आप ये भी देख सकते हैं ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। अब आप इसे शेजवान चटनी के साथ खाएं या टोमेटो केचप के साथ खाएं, इट्स योर चॉइस, पर ये किसी के साथ भी बहुत टेस्ट लगेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हमारे वीडियो को शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तब तक के लिए बाय।